हेलो दोस्तों, आपका मार्गदर्शन पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं बात करूँगी आपसे कि बालों को कब धोएँ और कब नहीं धोएँ। और जिन दिनों में बाल धोना मना किया जाता है, यानी जो वर्जित वार होते हैं, उन दिनों में बाल कैसे धोएँ, यानी अगर कोई विशेष परिस्थिति पड़ जाती है तो हमें जो वर्जित दिन होते हैं उनमें भी बाल धोना पड़ता है। तो ऐसा क्या करें जिससे उन दिनों का दोष हमको न लगे। तो दोस्तों, आज इसी विषय पे मैं आपसे चर्चा करने वाली हूँ। तो देखिए, पिछले हफ्ते जो मैं वीडियो बनाई थी आप आ, कि तेल कब लगाएँ और कब नहीं, तो उसके बाद से आप लोगों के बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं कि आप बता दीजिए मैम कि बालों को कब धोना चाहिए और कब नहीं। तो आज उसी पे मैं आपसे चर्चा करने वाली हूँ। तो चलिए देख लेते हैं। रविवार के दिन जो है वह बाल धोना चाहिए, परंतु मान्यता यह है दोस्तों कि जब हम कोई व्रत करते हैं या कोई बड़ा त्यौहार है, जैसे सुहागिन महिलाओं के लिए तीज हुआ, वट सावित्री हुआ या कोई इस तरह का त्यौहार आया, तो ऐसी हमारी मान्यता है दोस्तों कि उस दिन हमें सर के ऊपर से पानी डाल करके नहीं नहाना चाहिए। तो ऐसी मान्यता है कि सर के ऊपर से पानी डाल करके नहीं नहाना चाहिए। तो उसमें क्या करना चाहिए दोस्तों कि हमको पहले से ही बालों को धो लेना चाहिए और उस दिन, जिस दिन हम व्रत हैं, उस दिन एक कुश आती है, कुश घास जिसको बोला जाता है, या अगर कुश आपके यहाँ न मिले तो आप ये जो दुर्वा घास होती है वो ले लीजिए और उसको लेकर के आप शुद्ध जल से अपने सर के ऊपर छिड़क लीजिए। तो ऐसा माना जाता है कि आप पवित्र हो गए और पूजा के लायक हो गए, क्योंकि कुश और दुर्वा दोनों ही बहुत पवित्र हैं। और जब ये गंगा जल के साथ मिलकर के आप इनसे छींटा मार लेते हैं तो ऐसा माना जाता है कि आप पवित्र हो गए हैं। तो रविवार के दिन आप सभी बाल धो सकते हैं, कुंवारी लड़कियाँ, सुहागिन महिला सभी बाल धो सकते हैं, परंतु मना सिर्फ उनको किया जाता है जो भगवान सूर्य नारायण का व्रत रखती हैं या उनकी कोई विशेष पूजा आराधना करती हैं। अगर आप सिर्फ जल देते हैं तो बाल धोने में कोई नुकसान नहीं है, आप कर सकते हैं। और क्यों नहीं बाल धोना चाहिए दोस्तों, ये भी मैं आपको बता दी हूँ कि जब हमारे यहाँ कोई विशेष त्यौहार होता है, व्रत होता है, तो उस दिन सुहागिन महिलाओं को बाल धोने से मना किया गया है। तो बस यही कारण है, बाकी सभी लोग जो है रविवार के दिन बाल धो सकते हैं। अब सोमवार, तो दोस्तों सोमवार को भी आप सभी या सुहागिन हैं या कुंवारी हैं या जिन माताओं के पति नहीं है, सभी लोग इस दिन बाल धो सकते हैं। परंतु वही बात है दोस्तों कि अगर आप सोमवार का व्रत रख रही हैं या रख रहे हैं, रख रख रही हैं, ये वीडियो जो है खासतौर महिलाओं के लिए है। तो अगर आप सोमवार का व्रत रख रहे हैं तो आप आज बाल मत धोलिए और आप जो रविवार के दिन ही बाल धो करके सोमवार का व्रत रख रख लीजिए। और जो अभी उपाय मैं बताई हूँ आपको कि दुर्वा घास से आप शुद्ध जल का छिड़काव कर लीजिए, तो इस तरह से भी आप जो है शुद्ध हो सकते हैं। ये शुद्धिकरण की एक प्रक्रिया है।
और मंगलवार तो दोस्तों मंगलवार के दिन बाल धोना मना किया गया है। मंगलवार के दिन बाल धोना या तेल लगाने से मंगल ग्रह खराब होता है और रोग, ऋण और रिपु तीनों देता है। तो रोग, ऋण और रिपु से बचने के लिए आज के दिन बाल बिल्कुल नहीं धोना चाहिए। परंतु अगर किसी कारण से हमें आज के दिन बाल धोना पड़े, मंगलवार के दिन अगर बाल धोना पड़े, वैसे तो नहीं धोना चाहिए दोस्तों, परंतु अगर कोई विशेष परिस्थिति आ गई जिसमें आपको लग रहा है कि नहीं बाल धोना चाहिए और धोना पड़ेगा हमको, तो ऐसा क्या करें जिससे आज के दिन का दोष हमको न लगे। तो दोस्तों आंवले का थोड़ा सा रस ले लीजिए और नहाने से पहले आप अपने बालों में इसको लगा लीजिए। भले ही आप पूरे बालों में ना लगाइए, थोड़ा सा लगा लीजिए, तो इससे आपको आपका जो दोष है वो समाप्त हो जाएगा। उसके बाद आप अच्छी तरह से अपने बालों को धो करके और स्नान कर सकते हैं। परंतु ये जो उपाय है जो वर्जित दिनों में किया जाता है वो आप हमेशा हर मंगलवार को नहीं कर सकते हैं। आप कभी किसी परिस्थिति में ही कर सकते हैं। आप हमेशा ऐसा न करें, मंगलवार के दिन बाल धोना ना ही बाल धोना उचित नहीं होता है। अब देख लीजिए बुधवार, तो बुधवार के दिन भी दोस्तों बाल धुला जाता है, परंतु कुछ जगहों पे ऐसा सुना जाता है कि जिनके अकेले भाई हैं वो लोग बुधवार के दिन भी बाल नहीं धो धोते हैं। ऐसा मानते हैं कि बुधवार के दिन बाल धोने से उनके भाई को कष्ट होता है। तो दोस्तों अगर आपके यहाँ भी इस तरह की परंपरा है कि बुधवार के दिन बाल नहीं धोया जाता है क्योंकि आपके एक भाई हैं, तो आप ऐसी परिस्थिति में गणेश जी को अपना बड़ा भाई बना लीजिए और उन्हें बड़ा भाई बना करके एक रक्षा सूत्र बांध दीजिए और तब आप बुधवार के दिन भी अपने बालों को धो सकते हैं, क्योंकि आपके भी दो भाई हो गए, एक बड़े भाई गणेश और एक आपका खुद का भाई, तो दो भाई हो गए। तो उस तरह से भी करके आप बुधवार के दिन बाल धो सकती हैं, कहीं किसी प्रकार का कोई दोष नहीं लगेगा। अब देख लीजिए दोस्तों गुरुवार, गुरुवार के दिन क्या करें, बाल धोएँ या नहीं धोएँ। तो दोस्तों गुरुवार के दिन विशेषकर सुहागिन महिलाओं को बालों को नहीं धोना चाहिए। बाल धोने से जो है धन की हानि होती है, तेल लगाना, बाल धोना, ये चीज़ें धन की हानि करवाती हैं। तो आज के दिन बाल नहीं धोएँ। परंतु क्या होता है कि जब आप अशुद्ध अवस्था में होती हैं और गुरुवार के दिन ही आप शुद्ध होती हैं, तो उस स्थिति में या आपको मान लीजिए कि कहीं जाना है और आप अचानक से तेल लगा करके घर में बैठी हुई हैं और पता चला कि आपको अभी जाना है, तो उस स्थिति में आपको बाल धोना अनिवार्य हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में दोस्तों एक उपाय करना है आपको कि थोड़ा सा हल्दी लेना है और उसको गीला करके अपने बालों में लगा लेना है और उसके बाद आप अच्छी प्रकार से बालों को धो लें और धो करके आपको जहाँ जाना है, पूजा करना है, जो भी करना है आप कर सकती हैं, इसमें कोई दोष नहीं लगेगा। परंतु दोस्तों फिर मैं कहूँगी कि ये उपाय जो है सिर्फ एक बार, दो बार या किसी मुश्किल घड़ी में ही करें। ऐसा न है कि आप ये हल्दी वाला उपाय करके प्रति बृहस्पतिवार को अपने बालों को धोएँ।
इसको बालों को धोने से या तेल लगाने से माँ लक्ष्मी नाराज़ हो जाती हैं। अब शुक्रवार तो शुक्रवार के दिन क्या करें दोस्तों? शुक्रवार के दिन क्या करें कि हमें बाल धोना चाहिए या नहीं? तो दोस्तों, शुक्रवार के दिन बाल धोना चाहिए। शुक्रवार के दिन किन्हें बाल नहीं धोना चाहिए? तो दोस्तों, कहा गया है कि शुक्रवार के दिन उन्हें बाल नहीं धोना चाहिए जो माताएँ पुत्रवती हैं, जिनके पुत्र हैं। तो ऐसा कहा जाता है कि पुत्रवती माताओं को के पुत्र को कष्ट होता है आज के दिन बाल धोने से। बाकी कुंवारी लड़कियाँ या जिनके पुत्र नहीं हैं वो बाल धो सकती हैं, उन्हें कोई दोष नहीं लगेगा। परंतु जिन माताओं के पुत्र हैं और वो चाहती हैं कि उनके पुत्र भी स्वस्थ रहें और किसी वर्जित दिन मतलब आज के दिन जो वर्जित दिन है या जिस जो उन्हें दोष लगेगा तो उससे बचने के लिए वो क्या करें? तो दोस्तों, शुक्र को दही बहुत प्रिय है, तो आज के दिन आप अपने बालों में थोड़ा सा दही लगा लीजिए लगा लीजिए और उसके बाद शैम्पू साबुन लगा करके आप अच्छी तरह से अपने बालों को धो लीजिए और दोष नहीं लगेगा। अब शनिवार के दिन, तो दोस्तों शनिवार के दिन मैं यही कहूँगी कि हर किसी को बाल नहीं धोना चाहिए। शनिवार के दिन बाल धोने से पति की उन्नति रुक जाती है, उसका स्वास्थ्य भी खराब रहने लगता है। और कहीं कहीं पे ऐसा बताया जाता है दोस्तों कि शनिवार के दिन कुंवारी लड़कियाँ जो हैं वह बालों को धो सकती हैं, परंतु हमारे यहाँ मान्यता के अनुसार शनिवार के दिन कुंवारी हो, सुहागिन हो, किसी का बाल धोना उचित नहीं बताया गया है। परंतु आज भी वर्जित दिन है और वर्जित दिन में कभी न कभी हम किसी को, हम सभी को कभी न कभी कोई ऐसी आवश्यकता आ ही जाती है जिससे हमें बाल धोना पड़ता है। कारण ये भी हो सकता है कि जैसे आप पीरियड में हैं और शुद्ध आपको शनिवार के दिन ही होना है, तो आपके मन में ये आता है कि अब क्या करें, कैसे मतलब बालों को धोए बिना हम अपनी पूजा कैसे शुरू करें। तो ऐसी स्थिति में आप क्या करें कि गाय का कच्चा दूध ले लें, या गाय का न मिले तो जो भी दूध आपके घर आता है बस दूध कच्चा होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों कोई उपाय कर रहे हैं या भगवान को चढ़ा रहे हैं तो उस समय उबला हुआ दूध नहीं चाहिए, कच्चा दूध ही चाहिए। तो आप लेकर के अपने बालों में लगा लीजिए, आप दूध से आपके बालों को भी कोई नुकसान नहीं होगा। और इसके बाद आप अपने बालों को अच्छी प्रकार धो लें। परंतु फिर मैं वही बात कहूँगी कि ऐसा हर शनिवार को नहीं करना चाहिए, इससे शनि ग्रह खराब हो जाता है और शनि ग्रह खराब होने से आपको नाना प्रकार के कष्ट मिलते हैं। और अगर आप सुहागिन महिला हैं तो आपको अमावस्या के दिन भी बालों को धोने से बचना चाहिए, पूर्णिमा के दिन भी आपको अपने बाल नहीं धोने चाहिए। और अगली चीज़ ये है दोस्तों कि जैसे कोई बड़ा त्यौहार है सुहागिन महिलाओं का, जैसे तीज हो गया, करवा चौथ हो गया, या गणेश चौथ मतलब कोई त्यौहार है तो इस दिन भी आप अपने बालों को न धोएँ, आप अपने बालों को पहले से धो लें और उस दिन आप क्या करें कि दुर्वा से या कुश घास से आप अपने गंगा जल में डुबा करके आप अपने ऊपर शुद्धिकरण कर लें। तो इस तरह से भी आपके, आपका शरीर और आपका बाल शुद्ध हो जाता है। तो बस इसी तरह करें। और एक बात मैं बताना चाहूँगी दोस्तों कि किसी भी दिन जब हम किसी पवित्र नदी में स्नान करने जाते हैं, गंगा, यमुना, सरजू, तो उसमें जब आप डुबकी लगाते हैं तो ये दोष आपको नहीं लगता है, यह दोष आपको नहीं लग, लगता है। किसी भी पवित्र नदी में आप डुबकी लगा करके स्नान कर सकते हैं, इसमें कहीं किसी प्रकार का दोष नहीं लगता है। तो बस दोस्तों यही कुछ जानकारियाँ थी। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलती हूँ इसी तरह की वीडियो के साथ। धन्यवाद।